Hello everyone, welcome back to my channel Logic Gainers, my name is Nita तो आज की वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाने हैं Class 7th Science का Chapter No. 5 Which is Acids, Bases and Sols मतलब नाम से ही पता चल रहे हैं कि हम लोग Acids क्या होते हैं Bases क्या होते हैं, Sols क्या होते हैं उनके बारे में Study करेंगे, ठीक है न? तो Acids basically होते हैं सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है Bases कौन से कौन से होते हैं, उसको हम recognize कैसे करेंगे देखें, ऐसे क्या होता है, कि हम जो अपनी डेली की लाइफ लेकर के चल रहे हैं तो डेली लाइफ में बहुत सारी चीज़े यूज करते हैं अब अगर अपने किचन में चले जाओ तो किचन में आप खाना बनाते हो तो कितने सारी स्पाइसे यूज करते हो चिली ठीक है टर्मरीक आप यूज करते हो इसके लाइब और आप यूज करते हो इसके लाइब आप विनेगर यूज करते हो ओई यूज करते हो शुगर अगर आप अपने वाश्रूम में देखें तो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे जो भी क्लीनर्स होते हैं वो मिल जाएंगे इसके अलावा आपको शैंपू मिल जाएगा, सोप मिल जाएगा, डिटरजिंक मिल जाएगा तो यह सारी चीज़े आपको मिलेंगी ऐसे आप अलग अनु मिल जाएगा, बने करद एक तो मैं दो जाएगा मिल कूली दो जाएगा तो जो की है, प्रच क्राइख चोब जाएगा, और confession को सबूआ पर हैं, को सहल आखा है के और सक्रावार विल जाएगा न सबहें, क्लोड़़ और होने क्लाऑ, हम कल दो में एक आएगा तक में जैसे कि हम अगर कुछ यहाँ पर आपकी जो एक टेबल भी बना रखी है उसमें तो उसको ही ले करके चल रहे हैं कि ऐसे हम डे टू डे लाइफ में अगर हम देखें तो कुछ एक ऐसे सबस्टेंसे हैं जिनका टेस्ट जो होता है वो अलग-अलग होता है आप देखा होगा आ लुट गोमें होगे किसी कट इस कoo और तरीकिका होगा तो उसमें सबसे पहले जर्लीह कंचाल प्लाburg नहुक्त उन्त डिएल्ट कैसा होता? 一 Genesis Ta एक दा मैं ऑर एन्य जूश्ट होता है हमारा वहां कि विर्फार होता है विर्म भी क्षोर होते है एक त्यूंति से सउुन खुए मिभी काया क्ली Nós और यह स्वोर होता है क्लीält होते है Śब्वाथ होता है कि शुगर स्कतर जाता है कि शुंधा म challah, जुआ आपको करना को सोल में होटाया cracking सुडा कि पवल और और भी कि आपको करने सेंगे कि मुए आपको पड़ता है। भी होते हैं, तो इस तरीकेप है, स्टेस्सोर होता है जो हम हम इसटेबल से पतर हैं, कि जो भी सब्स्टेसेंस नहीं हला है उनका सबका टेस्ट अलग-अलग होता है, अब ऐसा क्यों होता है कि किसी का टेस्ट खटा है, किसी का टेस्ट मीठा है, कोई बहुत जादा बिटर है, बहुत जादा कड़वा है, कोई सौल्टी है, ठीक है, तो ये टेस्ट से हम लोग चेक कर सकते हैं कि कौन से ऐसे सबस्टे है जिसमें बेस है ठीक है तो हम एसे बेस के बार में एक बार पढ़ लेते हैं कि exactly वह हम लोग कैसे करेंगे और वह होते क्या है तो इसे हमें क्या पता चलता है कि जो भी ऐसे अगर आप टेस्ट करके देखोगे और वह खटे हैं तो इसका क्या मतलब है कि उसके अंदर क्या होगा इसे अदर इसे होगा इनका नेचर होता है मतलब जब रियक्शन करते हैं तो इनका नेचर हमेशा एसे डिक से क्या समचते हैं एक लेटन वर्ट से निटल के आया है इसका जो हो है एस और यह क्या होता है क्या हो गया कि एक बर्निंग इनके अंदर क्याबिलिटी होती है कि यह बर्न कर देते हैं अब बर्न करने से आप लोग यह समझे कि आप लैमन जुक्स पियेंगे तो आपका गलाई बंदा से बान हो जाएगा यह जो नेचर हमें एसे दिये हैं जो ऐसे नेचर से प्रवाइ यह बर्निंग के बिलिटी होती है इसलिए आप लोगों को बोला चानता है कि आप लोग पैनों गलॉफ्स पैनों वह अलग टाइप के अब ही जो मैं से बात कर रहे हैं यह हमें नेचर ने प्रवाइट किया और इनके अंदर इतनी जादा बर्निंग नहीं होती है इंका जो अगर आप इसको टॉड़ा सा थोड़ा सा चिकना चिकना सा लगी गई है और फिर अगर टेस्ट करोंगे तो यह कैसा होगा बिटर होगा तो इस टाइप की जो भी चीजी होंगी वह हमेशा बेस होते है ठीक है वह बेस में आएंगे जैसे कि आपका बेकिंग सोडा अभी हम कर लोगने के वाटर के साथ में तो थोड़ा सा सोपी लगेगा तो उससे क्या पता चरता है कि वह बेस की कैटेजरी में आता है वह एक है अ根ndaj नींचर सभीयाति इनका जो नेचर होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, बेसिक नेचर बोलते हैं अब हम लोग एक पॉइंट यहां पर यह आता है, कि आप हमें टेस्ट करने से तो पता चल गया कि भई जो बिटर है, वो तो बेस है और जो कैसे सार है, वो ऐसे देख, बट अब इनको आप कैसे चेक करोगे, यह तो आप टेस्ट नहीं कर सकते, तो इसी लिए क्या है, कुछ एक ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं, कुछ एक ऐसे सबस्टेंसिस होते हैं, जिसको हम स्पेशल सबस्टेंसिस बोलते हैं, ऐसे सबस्टेंसिस फाइंड आउट करने के लिए यह तो इसी लिए यहां पर मैंने के पॉइंस लिखा है, स्पेशल टाइप ऑफ सबस्टेंसिस आर यूज तो टेस्ट वेदर सबस्टेंस इस एसेडिक और बेसिक, मतलब कोई सबस्टेंस एसेडिक है, या कोई सबस्टेंस बे बेसिक है वो पगा करने के लिए बिना टेस्ट किये हम लोग कुछ दूसरे सबस्टेंस का यूज करते हैं तो उन सबस्टेंस को स्पेशल सबस्टेंस कहते हैं और इनको हम लोग इंडिकेटर्स बोलेंगे ठीक है तो ऐसे सबस्टेंस जो की चेक आरो टेस्ट करने जो सबस्टेंस है वो log in doubly इंडिकेटर बोलेंगे अभने बात करते हैं के ऐसे कौन से इंडिकेटर साथ है चोंकी इंडिकेटर गोसे बहुत वह कि हमारा टर्मरीक लेकमस पेपर चाइना रोज जिसको हम लोग बुलर्ड भी बोलते हैं चाइना रोज की जो पैटर्लोस यह भी यूस में आती हैं सब्स्टेस्स को टेस्ट करने के लिए तो यह कुछ हमारे नैचुरल इंडिकेटर सोत हैं ठीक है तो यह किस तरीके से इ वीडियो में अभी ही जो हम इस वीडियो पे पढने वाले हैं हो यह कि वारेशिट्स होते है इस और किस चीज में मिलते है खौरन सा सब्सटेंशा giació और किने ताइपू ज़िग है है उशंक किस नामी है हमारे कुछ अच्छान चाहिया है और चूर्पन के दिए कि इसमें एक जिवड़िया यहां पर जितने वी इस इस आरे और यहां चाहिशन के तुन लेट टब मूंन एन भरी अधानि मीशन चुन. तो यह हमेशा विलेगर में मिलेगा जब हमें कोई भी एंट बगएर कोई चीटी काटती तो क्या होता है उस टाइम पर जो पार होता है जहां पर भी वह बाइट करती है तो उस पार पर कुछ ड्रेट सा एक पैच बन जाता है तो वह किस की वज़े से बढ़ता है वह एक एक जितने भी साइट्रस प्रूट जैसे मदलब जो खटे वाले प्रूट होते है लेमन ओगया और इंज हो गया तो इस टाइप जो भी हमारे प्रूट्स होंगे उसमें हमें साइट्रिक एसे मिलता है कर्ड में हमें कर्ड तूकि आपको पता है बैक्टिरिया की बज़े से बन आमला हो गया या तो दूसरे और भी बहुत सारे कुछ इस हथा खटे हो जाते हैं कि मतलब की कड़वे से लगने लगते खटे होने की वज़े जैसे कि आमला हो गया तो उन सब में हमें एक्सकॉर्बिक एसेड मिलेगा ठीक है जिसमें विटामिन C जादा होता है ठीक है ऐस जो भी फ्रूट्स होगे जिसमें सबसे जादा विटामिन C होगा तो उसमें हमें हमेशा स्कॉर्बिक एसेड मिलेगा एक हो गया ठीक हैसेड जो जैसे कि टैमिरिंट हो गया ग्रेप्स हो गया अन्रिप मैंगो जो खटे वाले कच्चे वाले आम आते हैं क्या ही इसको बोल सबस्क्राइब देखा होता है तो हम आप जोब इसको टेस्त करोगे तो वीटिर शोपी रहता है window cleaner शोतह है आपने देखा होगा बहुत सरी क्लीनिग के लिए तेólë विंडू करने है तो उन रिल में हमें तो तो सोब आप टेस्ट भी हो तो कर ले मिम्लेख से कीजैंस है ना को सब्सक्राइब एक सॉड़्ीय। पर दोड़ा सा देंजरस होता है तो इसको हम लोग ऐसे यूज नहीं कर सकते हैं उसके लिए बहुत सारे प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं जब हम पोटेशियम को यूज करते हैं आगे इस लास्के में मारा मैगनेशयम हाईडरोकसाइड यह मिलक ऑफ मैगनेशयम में मिलता है इस से लए इसको मेें मिलक ऑफ मैगनेशयम होते हैं इसके ये भी हमारा हुआइडरोकसाइड हैं आगे की ही हां और यह थी रहेंगे तो यहां तक तो हमने देख लिया कि हम कौन-कौन से assets होते हैं इंडिकेटर के बारे में बात कर लिये हमने बट अब हम इंडिकेटर से यह चेक करेंगे कि किस तरीके से इसे हम यह टेस्ट कर सकते हैं कि बेस कौन सा है और asset कौन सा है तो वो हम कंटिन्यू करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में आज की वीडियो आपको कैसे लगे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगे अगर अच्छी लगे हो तो इसको शेर करें अपने फ्रेंड के साथ में और लाइक करना भुकुमत बूलिएगा चलिए म